इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक हैं श्रीमती शिप्रा जैन, तुषार जैन, गुरु भक्त परिवार मेरठ, श्रीमती पूनम जैन, श्री रवीश चंद्र जैन, शुभम, आयुष जैन, सपरिवार टूंडला, जिला फिरोजाबाद, यूपी, श्रीमती नीनू लोकेंद्र, सिद्धि जैन, मुरार ग्वालियर, श्रीमती त्रिशला जैन, डॉक्टर मोनिका, डॉक्टर नीरज जैन, निखिल सेजल, पश्चिम विहार, दिल्ली, श्रीमती संतोष जैन, श्री विशाल चंद जैन, श्रीमती पूनम जैन सीएमए, पंकज जैन, अमित जैन, राशि जैन, उन्नति जैन, सेक्टर सैंतीस, नोएडा, पारसमल, इंदिरा देवी, संजय, विनीता, अजय, नीतू बाकलीवाल, सूरत, श्री विनोद चंद जैन, मिलेनियम, श्रीमती नीता जैन, समस्त गुरु भक्त परिवार, फिरोजाबाद।
विश्व कल्याणकारकम। उपस्थित धर्म स्नेही सत श्रद्धालु भव्यवर पुंडरीक पुण्यात्मा महानुभाव, आचार्य भगवान SamantBhadrSwami द्वारा विरचित रत्नकरंड श्रावकाचार की वाचना में संलेखना अधिकार चल रहा है। विगत दिवस श्लोक नंबर 123 का अर्थ समझ रहे थे। इसमें बताया था संलेखना क्या है, अंतरंग की क्रिया का आधार है, संपूर्ण तपों का फल है, ऐसा सर्वदर्शी सर्वज्ञानी जिन भगवान ने कहा है। इसलिए संपूर्ण तपों का सार या फल और अंतरंग की क्रिया का आधार बनाने के लिए प्रत्येक व्यक्ति को समाधि वर्ण में प्रयत्न करना चाहिए। दिल्ली ग्रीन पार्क में जब अभी थे हम लोग 2019 में, फ्रांस से एक महानुभाव पधारे जो जैन दर्शन के संबंध में रुचि रखते थे। उन्होंने कहा, I wants peaceful death, मैं शांतिपूर्ण मृत्यु चाहता हूँ। So what, every person wants peaceful death. केवल आप ही शांतिपूर्ण मृत्यु चाहते हैं ऐसा नहीं है। संसार का प्रत्येक प्राणी ही शांतिपूर्ण मृत्यु चाहता है, किंतु बात यह है केवल चाहने मात्र से उस फल की प्राप्ति नहीं होती। यदि कृषक अपने खेत में बीज न बोए और खेत के सामने हाथ जोड़ के बैठ जाए कि मेरे खेत में अच्छी फसल आ जाए, आम का बगीचा लग जाए, अच्छे अच्छे सुंदर आम के फल लगें, या सेब का बगीचा लग जाए, मौसमी का बगीचा, चीकू का, लीची का, अनार का कोई बगीचा लग जाए, तो बिना किए तो बगीचा नहीं लगेगा। पहले पुरुषार्थ करना होता है, बाद में भाग्य की प्रतीक्षा करनी होती है। आचार्य SamantBhadrSwami ने केवल ये नहीं कहा कि आप केवल भावना भाव, उत्तम समाधि प्राप्त करने के लिए उन्होंने कहा प्रयतितव्यम, प्रयत्न करना चाहिए, और विभवेन, अपनी शक्ति के, अपनी वैभव के अनुसार प्रयत्न करना चाहिए। संसार के जितने भी कार्य हैं आप संपन्न करते ही है ना, व्यापार करते हैं तो व्यापार करते ही है ना, केवल भावना तो नहीं बात है। विद्यार्थी अध्ययन करते हैं, सफल होने के लिए तो अध्ययन करते ही है ना। या कोई उद्योगपति अपनी फैक्ट्री चलाता है तो वह परिश्रम करता ही है ना। मजदूर भी मजदूरी करता है तो श्रम करता है। श्रम करने पर ही फल की संप्राप्ति संभव है। परिश्रम निष्फल नहीं होता। जब भी किसी क्षेत्र में आप सफल होना चाहते हैं, उस क्षेत्र में समुत्पन्न वृक्ष के फल को प्राप्त करना चाहते हैं, तो उस क्षेत्र में आवश्यक कार्य रूपी वृक्ष को अपने शुद्ध पसीने के जल से सिंचन करो, तब संभावना है कि आपको सुफल की प्राप्ति होगी। आप चाहें समाधि मरण के लिए क्या करना होगा? हमने तो सुना था कुछ नहीं करना पड़ता है। जहाँ कुछ नहीं करना पड़ता है वह और ज़्यादा बड़ा परिश्रम होता है, क्योंकि जो कुछ आप कर रहे हैं उसे छोड़ना पड़ता है, उसे छोड़ना और बड़ा कठिन होता है। कोई व्यक्ति कहे कि सरल बनने के लिए क्या करना पड़ता है, बोले कुछ नहीं, सरलता से बैठ जाओ, शांति से बैठ जाओ, किंतु बैठा तो नहीं जाता। बोले कुछ मत सोचो, ध्यान लगाने के लिए क्या करना पड़ता है? बोले कुछ मत सोचो, कुछ मत बोलो, कुछ मत करो, तो परम ध्यान की प्राप्ति होती है। पर यही तो कठिन है कि कुछ नहीं सोचना, कुछ नहीं बोलना, कुछ नहीं करना, ये तो महाकठिन है। बोलना तो सरल है, बोलना तो बहुत आसान है, किंतु मौन रहना बड़ा कठिन है। कोई कार्य करना आसान है, किंतु कोई कार्य नहीं करना ये बड़ा कठिन है।
चिंतन करना आसान है, चिंतन नहीं करना बहुत कठिन है। किसी निमित्त को पाकर के आपको क्रोध आ सकता है, सौ लोगों को क्रोध आ सकता है। जो शांत परिणामी थे, पहले एक को आया, फिर दो को आया, चार को आया, दस को आया, पचास तक पहुंच गया, साठ, सत्तर, अस्सी तक पहुंचा, नब्बे तक पहुंचा, पंचानवे, अंठानवे, निन्यानवे तक पहुंच गया। तो जिनकी जितनी क्षमता सी थी तब तक उन्हें क्रोध नहीं आया। जब क्षमता से पार होते गए तो क्रोध आता गया। एक व्यक्ति अभी भी टिका हुआ है, उसके और क्रोध के निमित्त उत्पन्न किए, सम, सम, सम उपस्थित किए, उसके बावजूद क्रोध से आया ही नहीं। पूछा क्यों? मैंने अपने क्रोध का गड्ढा ही खाली कर दिया। कुएं में पानी हो तो बाल्टी से निकाला जा सकता है। किसी कुएं में रस्सी पड़ती है दो हाथ की, चार हाथ की, आठ हाथ की, दस हाथ की, पंद्रह हाथ की, बीस हाथ की, तीस हाथ, चालीस, पचास, सौ, डेढ़ सौ, दो सौ, पाँच सौ, हजार हाथ की रस्सी लग जाएगी। चलो कुएं में पानी है तो निकल के तो आएगा, और जिस कुएं में पानी नहीं है तो कितनी भी हाथ की रस्सी डालते रहो, क्या फर्क पड़ रहा है। ऐसे ही समत्व भाव जागृत करने के लिए, समाधि मन को प्राप्त करने के लिए पहले कुछ प्रयत्न करना है। कैसा प्रयत्न करना है? संयमी समाधि को प्राप्त करता है, असंयमी समाधि को प्राप्त नहीं करता। तो पहले तो संयमी बनना पड़ेगा। संयमी एकाएक बनने का साहस नहीं है तो पहले देह संयमी बनना पड़ेगा, वृत्ति आदि बनना पड़ेगा। उसके लिए हिंसा आदि पांच पापों को छोड़ना पड़ेगा, क्रोध आदि कषायों का समन करना पड़ेगा, जीते जी मृत जैसे बनना होना बनना पड़ेगा कि तुम कुछ भी कहो, तुम्हारे शब्द हमारे एक कान से आ रहे हैं, दूसरे से निकल रहे हैं, उन आपके शब्दों के अंदर लेके ही नहीं जा रहे हम। प्रयास तो ये करें कान के अंदर प्रवेश ही नहीं करें, और प्रवेश कर भी जाएंगे तो हमने यहाँ मध्य में कोई एक ऐसा वो लगा दिया है पार्टीशन, जिससे वह ऊपर से ऊपर निकलते चले बाईपास। हमारे अंदर शहर में, हमारे देश में, बस्ती में प्रवेश न कर जाए आपके शब्द। कोई शब्द अच्छा हो जाए जो हमारी विशुद्धि बढ़ाने वाला है तो वहाँ थोड़ी सी जाली छोड़ दी है, उसमें से शब्द नीचे आ जाता है, हम अंदर ग्रहण कर लेते। तो आचार्य महोदय कह रहे हैं संयमी बने बिना समाधि नहीं होती। जैसे मूंगफली का बाहर का छिलका तोड़े बिना अंतरंग के छिलके को नहीं निकाला जा सकता, और अंतरंग के छिलके को निकाले बिना उसके दो पीस करके खाया नहीं जा सकता। पहले छिलका निकालना है तो वाइट मूंगफली निकल के आती है, तो वह लाल छिलका भी अलग करना पड़ता है। क्रम चलेगा।
पहले बीज पौधा होगा फिर वृक्ष बनेगा। आप कहो कि पहले बीज बोते ही वृक्ष हो जाए, हमारे पास पौधे की इंतजारी करने का समय नहीं है, अंकुर की इंतजारी करने का समय नहीं है, तो ऐसा तो नहीं हो सकता। किंतु जो क्रम है वही क्रम चलाना पड़ेगा। महानुभाव, तो आचार्य SamantBhadrSwami कह रहे हैं कि दीक्षा लेने के पूर्व क्या-क्या त्याग करना जरूरी होता है। तो संक्षेप में तो बता दिया, हिंसा आदि पांच पापों का त्याग करना जरूरी होता है और क्रोध आदि कषायों का त्याग करना जरूरी होता है और राग द्वेष की तीव्रता को मंद करना भी होता है, धर्म के प्रति अनुराग जागृत करना भी आवश्यक होता है। ये सब आवश्यक हैं। इनकी पूर्ति हुए बिना आगे का काम प्रारंभ नहीं हो सकता। जैसे कहते हैं कोई विधि करनी हो, फिर इतनी विधि करो, फिर इतनी करो, फिर इतनी करो, फिर इतनी करो, क्रम क्रम से करते चले जाओ, अक्रम से नहीं। भवन बनाना है तो पहले नींव खोदो और पहले उस प्लॉट की सफाई करो, जितना कचरा पड़ा है उठवा करके मलबा बाहर फेंकवाओ, तो ये मलबा फेंकने के समान है। फिर नींव खोदो, फिर नींव खोद करके अच्छे सुंदर सुंदर मजबूत पत्थर उसमें अंदर से डालो, फिर नीचे से गाना मोटे सरिये वाले जाल बना करके डाल करके फिर उसे पिलर खड़े करो, या बड़े बड़े पत्थर रख करके पिलर उसके स्तंभ खड़े करो, उसके बाद दीवारें बनाओ, उसके बाद छत डालो, उसके बाद मुड़ेर बनाओ, उसे कंगूरे बनाओ, बीच में फिर शिखर निकालो, फिर शिखर पर कलश लगाओ, फिर ध्वजा लगाओ। उत्तम समाधि मरण कलश और ध्वजा लगाने के समान है। तो पहले क्या करना पड़ेगा? पहले कचरा हटा करके बाहर फेंकना पड़ेगा, फिर नींव खोदनी पड़ेगी, पिलर खड़े करने पड़ेंगे, फिर दीवार, फिर छत, फिर बाद में मुड़ेर, कंगूरे, फिर शिखर बना रहे हैं बीच में, फिर कलशारोहण तब होगा। कलशारोहण जमीन में नहीं होता, ध्वजारोहण जमीन में नहीं होता, ऊपर होता है। तो ऐसे ही उत्तम समाधि मन का कलशारोहण करना चाहते हो, ध्वजारोहण करना चाहते हो, तो पहले सबसे पहले अपने चित्त में ब-, बसे हुए इस कचरे को तो निकाल के बाहर फेंको। जो रोड के इशारे से तुम्हारा प्लॉट पड़ा, मेरा प्लॉट है, भैया हम कब कह रहे तुम्हें तेरा प्लॉट नहीं है, किंतु तो मैं क्यों फेंकूं? तेरे प्लॉट में जो बाहर की गंदगी आ गई है ना, ये गंदगी पड़ी है, शराब की बोतलें पड़ी हैं, कचरा पड़ा है, जूते चप्पल पड़े हैं, चमड़ा सड़ रहा है, फटे गले कपड़े पड़े हैं, और जाने क्या क्या वस्तुएं पड़ी हुई हैं।
इसमें मकान बना भी लेगा तो शुद्ध नहीं हो पाएगा, पहले कचरा निकालना ही पड़ेगा। कोई व्यक्ति कहे यदि मैं पापों का कषायों का त्याग न करूं, दीक्षा ले लूं तो उसी मकान जैसे होगा, मकान बना ले, बदबू आती रहेगी और वह मकान बन नहीं पाएगा, धराशायी हो जाएगा वह। तो आचार्य महोदय कह रहे हैं क्रमशः चलो। तो श्लोक नंबर 124 में क्या कह रहे हैं आचार्य महाराज? स्नेहं वैरम संगम परिग्रहं चापहाय शुद्ध मनः स्वजन परिजनमपि च शांत्वा शमयित प्रीर्वचनई। इस प्रकार से पहले अपने कदम आगे बढ़ाओ। कैसे बढ़ाओ? सबसे पहले स्नेहम अपहाय, वैरम अपहाय, संगम अपहाय, परिग्रहम अपहाय, इन चार को छोड़ करके, इन चार को छोड़ोगे तब चित्त में सरलता आएगी। ये चार छोड़ना पहले। स्नेह मानी राग, जिस परिवार से राग है, पत्नी स्वप्न में भी आ जाए तो चित्त में खलबली मचा दे, या जिसके प्रति भी राग है कल्पनाओं में उसके प्रति यदि कल्पना करने लग जाएं और कल्पना में आ जाए कि उसका वियोग हो गया है तो बस चित्त व्याकुल हो जाता है, रात को नींद नहीं आती और दिन में भूख नहीं लगती, किसी काम में मन नहीं लगता। स्नेह बड़ा खतरनाक है। जब तक स्नेह की तीव्रता है तब तक संयम की बात न तो सुनने में अच्छी लगती है, न कहने में अच्छी लगती है, और ना ही संयम ग्रहण करने की भावना जागृत हो सकती है। महान भाव क्या समझ में आया? राग की तीव्रता जब तक होती है तब तक संयम की बात सुनने में अच्छी नहीं लगती, बोलने में अच्छी नहीं लगती, यहाँ तक का संयमी का दर्शन भी अच्छा नहीं लगता, धर्म कर्म अच्छा नहीं लगता और संयम का अभाव मन में नहीं आता। कोई व्यक्ति अति आसक्त हो अपने जीवन साथी में, उनसे कहो चलो तुम्हें हमारे पास ले चलें, कुछ त्याग व्याग दे देंगे तुम्हें, बस दूर से हाथ जोड़े, मैं नहीं जा सकता अभी, मुझे त्याग व्याग करना नहीं अभी तो मुझे अपने जीवन का आनंद लेना है, अभी तो मैंने शादी की, अभी तो बर्बादी प्रारंभ करनी है मुझे, तो अभी मैं कैसे जा सकता हूँ। उनके पास चला गया, कहीं वैराग हो गया, उसकी पत्नी के नहीं महाराज जी अभी नहीं, भैया जी अभी हमें को हमको लेकर नहीं जाओ महाराज जी के पास, अभी हम त्याग व्याग कुछ नहीं कर सकते, अभी तो हमें बाहर जाना है। कहाँ जाते हैं वो?
हनीमून मनाने के लिए। या और कहीं जाते हैं, धर्मात्मा है तो वे कहाँ जाते हैं? तीर्थ यात्रा करने के लिए, साधु दर्शन करने के लिए। और जिनका धर्म के प्रति लगाव है ही नहीं तो वे कहाँ जाएंगे? पिकनिक स्पॉट पर जाएंगे, मौज मस्ती करने के लिए। तो ऐसे व्यक्ति से यदि सामान्य चीज़ का भी त्याग कराओ ना, तो कहेगा मैं नहीं छोड़ सकता। उसे कहो भले आदमी आप तो एक काम कर लो, महीने में चार दिन का ही व्रत ले लो। बोले ठीक है, क्षमा करो, मैं बाद में आवश्यकता पड़ेगी तो आपके पास आ जाऊंगा नियम लेने के लिए, अभी नहीं ले सकता। तो यहाँ कह रहे सबसे पहले स्नेहम, दीक्षा की भावना है तो स्नेह का त्याग, जो राग की तीव्रता उसका त्याग। फिर वैरम, किसी के प्रति वैर बांध लिया, मैं मर जाऊंगा पर छोड़ूंगा नहीं उसको, चाहे मुझे नरक हो जाए पर मैं उसको छोड़ूंगा नहीं, बदला तो लेके रहूंगा, क्षमा तो मैं कर ही नहीं सकता। तो वैर की गांठ पड़ी है तब तक दीक्षा कहीं हो सकती है क्या? वैर बांध के दीक्षा कोई ले सकता है क्या? राग की तीव्रता में कोई दीक्षा ले सकता है क्या? तो वैर को छोड़ना, स्नेह को छोड़ना और संगम, मोह को छोड़ना। जिनके प्रति मोह की संतति चली आ रही है उनके प्रति मोह को छोड़ो। इसको छोड़े बिना दीक्षा की क्रिया तो पूरी हो जाएगी पर दीक्षा वास्तव में हो नहीं पाएगी, अपना फल नहीं दे पाएगी। इसलिए कहा उस मोह का त्याग करो। परिग्रहम, जो कुछ भी तुम्हारे नाम से है, खेत है, मकान है, बैंक बैलेंस है, या कहीं को जमा तुमने किया है, जमा साहूकार के पास की जमा किया है, या कोई धन दौलत जो कुछ भी है, वो सबको छोड़ना पड़ेगा। दीक्षा में तुम अपने साथ लेकर कुछ नहीं चल सकते, यथाजा दिगंबर होना पड़ता है, उसे ही दीक्षा कहते हैं। केवल सिर्फ और सिर्फ जीव रक्षा के लिए पिच्छिका ले सकते हो, शौच के लिए उपकरण कमंडलू ले सकते हो, और अध्ययन के लिए शास्त्र आदि ले सकते हो। शरीर की सामर्थ्य नहीं है तो अपवाद में चटाई पाटा आदि ले सकते हो, ये भी राजमार्ग से नहीं। इन सबको छोड़ करके तब दीक्षा के क्षेत्र में प्रवेश किया जाता है। आज बस इतना ही, शेष कथन बाद में करेंगे। जब श्री शांतनाथ भगवान की, परम पूज्य आचार्य गुरुदेव श्री विद्यानंद महाराज की, अहिंसा में विश्व धर्म की।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक थे श्रीमती शिप्रा जैन, तुषार जैन, गुरु भक्त परिवार मेरठ, श्रीमती पूनम जैन, श्री रवीश चंद्र जैन, शुभम, आयुष जैन, सपरिवार टूंडला, जिला फिरोजाबाद, यूपी।
श्रीमती नीनू लोकेंद्र सिद्धि जैन मुरार ग्वालियर, श्रीमती त्रिशला जैन, डॉक्टर मोनिका, डॉक्टर नीरज जैन, निखिल सेजल, पश्चिम विहार दिल्ली, श्रीमती संतोष जैन, श्री विशाल चंद जैन, श्रीमती पूनम जैन सीएमए, पंकज जैन, अमित जैन, राशि जैन, उन्नति जैन, सेक्टर सैंतीस नोएडा, पारसमल, इंदिरा देवी, संजय, विनीता, अजय, नीतू बाकलीवाल सूरत, श्री विनोद चंद जैन मिलेनियम, श्रीमती नीता जैन, समस्त गुरु भक्त परिवार फिरोजाबाद।